अगर हम एनवायरनमेंट की बात करें, वातावरण की सस्टेनेबिलिटी की, डाइवर्सिफिकेशन की बात करें तो मधुमक्खी पालन का बहुत बड़ा रोल है, योगदान है पॉलिनेशन के थ्रू। हमारा बायोडाइवर्सिटी की बात करें, उसमें बहुत बड़ा योगदान है। तो इन सब चीज़ों में देखिए, पॉल्यूशन को भी इवन कम करने में मधुमक्खी पालन का बहुत बड़ा योगदान है। जो पॉलिन ग्रेन है, नेक्टर है, अगर मधुमक्खी पालन नहीं हो रहा है तो वो हवा में ऐसे ही ड्राई हो जाएगा, सूख जाएगा और पॉलिन हवा में जाके पॉल्यूशन क्रिएट करेगा। और अगर मधुमक्खी पालन वहाँ कर लिया तो वो पॉलिन को कलेक्ट करेगी तो बेस्ट चीज़ को बेस्ट में कन्वर्ट कर देती है, यानी उसको पॉलिन तो सुपर फ़ूड में डिक्लेयर हुआ है। तो पॉलिन एक सुपर फ़ूड है तो जो बेस्ट चीज़ है जो हवा में पॉल्यूशन के रूप में जा रही है, मधुमक्खी पालन करने से वो बेस्ट में कन्वर्ट हो जाएगी, यानी अपना सुपर फ़ूड बन जाएगा अगर वही पॉलिन आप कलेक्ट कर लेंगे। तो इस तरह से हर चीज़ में, हर क्षेत्र में मधुमक्खी पालन अपना एक योगदान देती है, प्रोवाइडेड इसको हम वैज्ञानिक तरीके से करें। भारत सरकार, राज्य सरकारों की जो योजना है, उन योजना का सही तरीके से हम लाभ उठाएँ, हम अपने ग्रुप बनाएँ, अपनी एफपीओ बनाएँ, उसके माध्यम से करें। और हमें जानकारी इसमें टाइम टू टाइम समय समय पर ज़रूर लेनी चाहिए। ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए। कहीं सेमिनार है जैसे यहाँ हो रहा है अवेयरनेस के लिए, उसमें जानकारी लेनी चाहिए। और आजकल तो बहुत सारी जानकारियाँ ज़्यादातर पोर्टल हैं राज्य सरकार के, भारत सरकार के बहुत सारे पोर्टल और बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, हर स्कीम के लिए उस पर काफ़ी अच्छी जानकारी हैं। देखिए, Madhukranti portal national bee board का है, उस पर अपना सभी मधुमक्खी पालक रजिस्ट्रेशन यानी अपना पंजीकरण ज़रूर कराएँ। तो ये सब सुविधाएँ हैं, लेबोरेटरी हैं, उनमें अपने हनी की क्वालिटी को टेस्ट कराने के लिए उन लेबोरेटरी का यूज़ करें। तो ये सब व्यवस्थाएँ हमारे मधुमक्खी पालक को करने की ज़रूरत है। हमारे भारत सरकार <coughs> जो कर रहा है उसको राज्य सरकारों को उन सब योजनाओं को अच्छे से कार्यान्वित करने की ज़रूरत है, जिससे ओवरऑल हमारा कृषि एवं जो किसान हैं और जो हमारा मधुमक्खी पालक है, सबकी आय बढ़ सके और वो आय दुगनी होने का जो एजेंडा है आपका, हमारा सरकार का, जो भी देश का, प्रदेशों का, वो पूरा हो सके। धन्यवाद।